नमस्कार सर, एक और नई वीडियो में आप सभी का फिर से स्वागत है, जो कि आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं एक पुराने बने हुए मकान की जानकारी लेकर। और इस मकान की कीमत तो आपको पता ही चल गया होगा कि ये मकान आपको कितने रुपए का मिलने वाला है। अगर आपने नहीं देख पाया है तो मैं आपको इस मकान की कीमत एक बार फिर से बता देते हैं। ये पुराना मकान आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ दो लाख रुपए का। तो अगर आप खरीदना चाहते हैं तो पूरी डिटेल आपको इस वीडियो के माध्यम से आप तक शेयर की जाएगी। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलूँगा कि अगर आप भी हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से अपने ज़मीन या फिर अपने मकान को आप बेचना चाहते हैं तो आपके मकान की कीमत सिर्फ और सिर्फ तीस लाख के बीच में होनी चाहिए, तभी आप हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से अपने मकान को सेल करा सकते हैं। तो अपने मकान को सेल कराने के लिए चले जाना है आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में। यहाँ पे आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपका मकान कहाँ पे है, किस एरिया में है, किस लोकेशन पे है। ये सारी डिटेल वहाँ पे लिख दीजिए, मैं आपसे कांटेक्ट करूँगा। आपकी वीडियो हमारे चैनल पे बिल्कुल फ्री में अपलोड की जाएगी। इससे ना आपसे वीडियो बनाने को कोई पैसा लिया जाएगा, ना ही मकान बिकने पर आपसे बिल्कुल भी कमीशन नहीं ली जाती है। तो हमारे चैनल को अगर आपने पसंद किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। अगर अगर आपको मेरी वीडियो कंटिन्यू देखनी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, ताकि जो हमारी लेटेस्ट वीडियो आएगी उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगी। तो इस मकान का सबसे पहले हम आपको करेक्ट लोकेशन बता देते हैं, ये मकान आपको किस सिटी में देखने को मिल जाता है। तो वीडियो को अगर आपको अधिक जानकारी प्राप्त करनी है तो वीडियो को शुरू से एंड तक देखते रहना, पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। स्टेट की बात कर लेते हैं तो स्टेट इसका है उत्तराखंड। आपको इसका जो स्टेट लग रहा है इस जिले का, ये उत्तराखंड है। जिले की बात कर लेते हैं चमोली। जी हाँ, इस जिले का नाम है चमोली और यहीं पे आपको ये मकान बना हुआ देखने को मिल जाता है। यहाँ से जो आपको मुख्यालय मिलेगा वहाँ से सिर्फ आपको 500 मीटर की दूरी पर चल के आपको ये मकान देखने को मिल जाता है। सेक्टर 12 में आपको ये मकान देखने को मिल जाता है। तो काफ़ी अच्छे सिटी में आपको ये मकान दिया जा रहा है। तो अगर आप इस लोकेशन को छोड़कर किसी दूसरे लोकेशन पे बने हुए मकान की जानकारी पाना चाहते हैं या आप किसी दूसरे सिटी में मकान को खरीदना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे आपको एक कमेंट बॉक्स मिल जाता है। यहाँ पे मुझसे कमेंट करके भी बता सकते हैं कि आप कहाँ पे मकान खरीदना चाहते हैं और मकान की कीमत क्या होना चाहिए, मकान की प्राइस क्या होना चाहिए, ये सारी डिटेल आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं, जो कि मैं वहाँ के जो प्रॉपर्टी डीलर होंगे वहाँ से संपर्क करूँगा, वहाँ की वीडियो आपको हमारे चैनल पे देखने को मिल जाती है। तो बात कर लेते हैं इस मकान के बारे में जो कि आपको वीडियो में दिखाया गया है। ये मकान आपको मिल जाता है, टोटल जो इसका एरिया दिया गया है ये आपको मिल जाता है सिर्फ और सिर्फ 500 स्क्वायर फुट में आपको ये मकान देखने को मिल जाता है। मकान के अंदर काफ़ी सुविधाएँ आपको दी गई हैं, जहाँ पे आपको मिल जाएगा latrine, bathroom, drawing area hall, गाड़ी पार्किंग, ये सारी सुविधाएँ आपको इस मकान के अंदर देखने को मिल जाती हैं। बात कर लेते हैं फ्रंट साइड में रास्ते की, तो रास्ते की भी डिटेल हम आपको दे देते हैं। यहाँ पे आपको जो रास्ता मिलने वाला है ये पंद्रह फीट का ही मिलेगा। इस मकान के जस्ट साइड से जो आपको आरसीसी मिल जाएगा, ये आपको पंद्रह फीट का ही रास्ता देखने को मिल जाता है। बात कर लेते हैं मार्केट, तो मार्केट भी डिटेल हम आपको दे देते हैं, जो कि हर एक वीडियो में आपको मार्केट की प्रॉपर जानकारी दी जाती है। मार्केट सिर्फ आपको एक किलोमीटर की दूरी चल के मिलेगा, वो भी बड़ा काफ़ी मार्केट अच्छा देखने को मिल जाता है। हाईवे की बात कर लेते हैं तो हाईवे आपको जो मिलेगा ये आपको सिर्फ तीन किलोमीटर की दूरी पर चल के आपको हाईवे रिंग रोड रास्ता देखने को मिल जाता है। पेट्रोल पंप भी यहीं रास्ते पे आपको मिल जाएगा। और इस मालिक के नाम हम आपको बता देते हैं कि ये मकान आपको किस मालिक के नाम से मिल जाता है। तो ये मकान आपको मिलेगा राजकुमार के नाम से, जो कि इस मालिक की कास्ट की बात कर लेते हैं तो इस मालिक की जो कास्ट है ये एससी की है। तो अगर आप इस मकान को खरीदना चाहते हैं तो इस मकान की हम आपको डिटेल दे देते हैं, यहाँ पे आपको कौन-कौन सी सुविधाएँ देखने को मिल जाती हैं। तो यहाँ पे आपको मिल जाता है बेडरूम, और ये बेडरूम काफ़ी सुंदर और अच्छी क्वालिटी के साथ यहाँ पे बेडरूम देखने को आपको मिल जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छा ये मकान देखने को आपको मिल जाएगा। और हम आपको मकान के छत का व्यू दिखा देते हैं। छत का व्यू आप देख सकते हैं, आगे की तरफ यहाँ पे सिटी काफ़ी अच्छी देखने को आपको मिल जाती है। और हम आपको ऊपर एक जो जीना है उस जीने पे एक अंटिया जैसा बना हुआ है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, आपको वीडियो में दिखाया गया है। और छत का व्यू हम आपके गली आपको दिखा देते हैं, जो कि आपको आरसीसी का रास्ता मिल जाए, और वहाँ का हम आपको व्यू दिखा देते हैं। यहाँ देख सकते हैं ये पंद्रह फीट का आपको रास्ता इस मकान के जस्ट साइड से देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे आप चाहते हैं तो फोर व्हीलर भी खड़ी कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी यहाँ पे व्यवस्था दी गई है। यहाँ पे आपको जो मिलेगा ये आपको किचन देखने को मिल जाता है। किचन काफ़ी प्यारा लग रहा है और ये किचन काफ़ी सुंदर क्वालिटी के साथ आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे सजावट भी देख सकते हैं, काफ़ी सजावट भी अच्छी की गई है, लेकिन ये सजावट आपको बिल्कुल भी नहीं मिलेगी क्योंकि ये मालिक की जो इसकी हैं ये अपना मकान कहीं दूसरी जगह जब शिफ्ट करा लेंगे तो आपको ये मकान मिल जाएगा। तो अगर आप खरीदना चाहते हैं और इस मकान के मालिक तक जाना चाहते हैं, इस मकान को आप अपने आंखों से देखना चाहते हैं, तो मैं आपको मालिक का मोबाइल नंबर इसी वीडियो में प्रोवाइड करवा दूंगा। अधिक जानकारी के लिए आप मालिक के पास कॉल कर सकते हैं और इस मकान तक आप विजिट कर सकते हैं।
उससे पहले मैं आपको बता देते हैं, अगर आप समरसेबल या बोरवेल या पानी से अन्य रिलेटेड चीज़ें आप यहाँ पे लगवाना चाहते हैं तो 245 फुट से 260 फुट के बीच में है आपको यहाँ का वाटर लेवल आपको देखने को मिल जाता है। अगर आप समरसेबल या बोरवेल या पानी से अन्य रिलेटेड चीज़ें आप यहाँ पे लगवाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। मकान की कीमत एक बार फिर से बता देते हैं, ये मकान आपको जो मिलेगा, ये मकान पुराना है, सिर्फ और सिर्फ दो लाख रुपए में आप इस मकान को खरीद सकते हैं। तो लोकेशन आपको मैंने बता ही दिया है। मालिक का मोबाइल नंबर हम आपको बता देते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप मालिक के पास कॉल कर सकते हैं और पूरी डिटेल आप घर बैठे इस मालिक से संपर्क कर सकते हैं और इस मकान को खरीद सकते हैं। तो मालिक का नंबर है एट नाइन वन शून्य एट नाइन शून्य वन एट। ये मैंने आपको मालिक का मोबाइल नंबर दे दिया है। अधिक जानकारी के लिए इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं और पूरी डिटेल आप घर बैठे इस मालिक से संपर्क कर सकते हैं और इस मकान को खरीद सकते हैं। तो अगर आपको जल्दबाजी में मालिक का मोबाइल नंबर नहीं नोट कर पाया है तो आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपकी नोटिफिकेशन जैसे ही हमारे पास आ जाएगी, मैं आपको वहीं पे मालिक का मोबाइल नंबर लिख के दे दूंगा। वहाँ पे आपको मालिक का नंबर मिल जाएगा। अधिक जानकारी के लिए मालिक के पास कॉल करेंगे और अधिक जानकारी के लिए इस मालिक के संपर्क कर सकते हैं। तो अगर आप भी हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से अपने ज़मीन या फिर अपने मकान को आप सेल कराना चाहते हैं तो मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपका मकान कहाँ पे है, किस एरिया में है, किस लोकेशन पे है। आपकी वीडियो बिल्कुल फ्री में बनाई जाएगी।